नमस्ते स्टूडेंट्स, मैं मोहित सिंह, प्रवक्ता यांत्रिकी राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय झुंझुनू। इस वीडियो लेक्चर में हम मैकेनिकल डिप्लोमा थर्ड ईयर के सब्जेक्ट ME309 mechanical estimating and costing के chapter chapter ten estimation estimation in sheet metal shop उसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले जान लेते हैं हम कि जो ये शीट मेटल शॉप है ये क्या होती है। जैसा कि आपने देखा होगा कि आपके बहुत सारे जो प्रोडक्ट हैं शीट मेटल के बनाए हुए आते हैं। जैसे आपके अपने हाउस होल्ड में हम देखते हैं कि बक्सा है, अलमीरा है, ठीक है, छोटे जो ये जो बर्तन है, ठीक है, और भी बहुत सारा जो फर्नीचर का आइटम है, ऐसे बहुत सारे जो आपकी कार की बॉडी है, है ना, एरोप्लेन की बॉडी है, ऐसे बहुत सारे आइटम जो प्रोडक्ट है वो शीट मेटल से बनाए जाते हैं। ठीक है, तो तो कंपोनेंट्स का फैब्रिकेशन सीट से या प्लेट से जहाँ पे होता है उसे सीट मेटल शॉप कहते हैं। ठीक है, जहाँ पे जो कंपोनेंट है उनका फैब्रिकेशन सीट तथा प्लेट है उनसे बनाए जाते हैं। ठीक है, सीट मेटल का जब कार्य करते हैं तब जो इसमें काम करने वाले व्यक्ति है, इंजीनियर हैं, उनको जो जियोमेट्री है उनका अच्छा नॉलेज होना चाहिए। साथ में जो एरिया वगैरह की कैलकुलेशन करनी है वो उसको अच्छी तरह आनी चाहिए, क्योंकि एस्टिमेशन करेंगे तो जो भी सरफेस हम बनाएंगे तो उसमें एरिया देखना पड़ता है, आप किस जो शेप है, ट्रायंगल शेप है, कौन कौन सी शेप बन रही है, उनकी जो जो क्या एरिया है इत्यादि कैसे निकाले जाते हैं। ठीक है, और सीट मेटल से सरफेस कैसे बनाई जाती है ये भी नॉलेज होना चाहिए। तो जो सीट मेटल का जो प्रोसेस है ये साधारणतया buses, car, aeroplane, boiler cell, chimney, pipes, boxes, toy, furniture इत्यादि की जो बॉडीज़ हैं वो बनाने में इनका प्रयोग किया जाता है। तो इस सीट सीट मेटल का काम करने से पहले जो आपकी जो काफ़ी बड़ी बड़ी सीटें आती है, आपको प्रोडक्ट बनाना है तो सबसे पहले आपको उस बड़ी सीट पे मार्किंग करनी होती है, फिर उस मार्किंग के हिसाब से जो रिक्वायर्ड आपको जो प्रोडक्ट बनाना है उसकी कटिंग, वहाँ से सीट की कटिंग की जाती है। आपने देखा भी होगा कूलर वगैरह बनाते हैं, जो ये अलमीरा बनाते हैं तो वो पहले बड़ी शीट पे मार्किंग करते हैं भी कितनी कटिंग करनी है, फिर उससे कटिंग करके जो भी जो डिज़ायर्ड जो प्रोडक्ट है वो बनाया जाता है। ठीक है, यदि आपको बहुत ही सारी संख्या में एक ही प्रकार के आइटम बनाने हैं, है ना, प्रोडक्ट बनाने हैं, कंपोनेंट बनाने हैं, तो आप टेम्पलेट बना टेम्पलेट बना लेते हो ताकि उनसे बार बार में आपको मार्किंग नहीं करनी पड़ेगी, टेम्पलेट को रखोगे और सीधी कटिंग करोगे, है ना, यदि बहुत ज़्यादा संख्या में यदि बनाने हैं तो। आजकल जो कटिंग है, जो लेजर जो मशीन है, इनसे भी ये की जाती है, जिससे कि एक्यूरेट जो डायमेंशन आपको मिले।
अब बात करते हैं कि जो सीट मेटल शॉप में कौन कौन से जो मेन ऑपरेशन होते हैं। इसका मतलब कि सीट मेटल पे कैसे कैसे काम करते हैं ताकि वो डिज़ायर्ड आपका कंपोनेंट है बनाया जा सके। तो कौन कौन से ऑपरेशन यहाँ पे होते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं ब्रेकिंग आउट। ब्रेकिंग आउट एक सिंपल प्रोसेस, इसमें जो भी आपकी रो शीट है, है ना, जिससे आपको कंपोनेंट बनाने हैं, उसके अंदर यदि कोई भी फोल्ड वगैरह हो, रिब्स हो, ठीक है, इस प्रकार की कोई भी जो, जो उसमें कमी होती है, है ना, जैसे इक्वल नहीं होती है, मुड़ी हुई है कहीं से, है ना, इस प्रकार की जो है कमियां उसको दूर किया जाता है। किसके द्वारा? मैलेट से बीट करके, मैलेट से बीट करके या रोलर के बीच से गुजार करके, इस प्रकार के फोल्डर इनको। तो ये जो रिब्स है, फोल्ड वगैरह जो सीट में पड़े हुए हैं, उनको मैलेट से पीट करके या रोलर के बीच से गुजार करके इनको दूर किया जाता है, यानी एकदम उसको प्लेन बनाया जाता है। दूसरे ऑपरेशन की बात करें तो वो है बेंडिंग। तो बेंडिंग जैसा इसका नाम ही बता रहा है, इसमें जो शीट है उसको मोड़ा जाता है। मोड़ा भी कैसे, जैसे कोई सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट यदि आपको बनाना हो तो उस हिसाब से मोड़ा जाता है, ठीक है। सिलेंड्रिकल शेप बनानी हो तो सीट को जो मोड़ना है वो बेंडिंग है। तो लेंथ ऑफ बेंडिंग का फॉर्मूला भी दे रखा है, two pi r into theta बट्टे तीन सौ साठ डिग्री, जहाँ पे आर क्या है, रेडियस ऑफ बेंड है, कितने रेडियस पे मोड़ा गया है, साथ में थीटा एंगल दे रखा है कि किस जो सेंटर है उससे कितना एंगल बनता है, ठीक है। इसके बाद है टर्निंग अप। तो टर्निंग अप में क्या होता है, यह ऐसा प्रोसेस है जिसमें शार्प बैंड दिए जाते हैं। वो ऊपर वाली बेंडिंग में आपने देखा होगा सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट बनाए जा रहे हैं, इसमें क्या है, शार्प बैंड जो भी देना है तो वो क्या है, टर्निंग अप है। जैसे सीमिंग करनी है, हेमिंग करनी है, जैसे मान लो मैं आपको थोड़ा सा बना देता हूँ ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। जैसे ऊपर वाली बेंडिंग बेंडिंग थी, ये आपकी शीट थी, ठीक है, इसको इस प्रकार मोड़ा गया है सिलेंड्रिकल में, ठीक है। दूसरे जो किसकी बात कर रहे हैं, टर्निंग अप, इसमें क्या है, शार्प बैंड दिए गए हैं। जैसे ये शीट थी, इसको बीच से मोड़ दिया गया है, ये शार्प बैंड है, दिख रहा है आपको, समझ गए। तो इस प्रकार की जो बेंडिंग होती है उसे कहते हैं turning up. Okay, next process है, ऑपरेशन है इसका शीट मेटल का, वो है होलोइंग, ठीक है। इस प्रोसेस में क्या किया जाता है कि जो शीट मेटल है उसको पीटा जाता है ताकि एक कॉन्केव शेप मिल सके, जो आपको इस डायग्राम में दिख रही है।
इस प्रकार से ये जो शेप दिख रही है, ठीक है। कॉनकेव जैसे हम पढ़ते भी थे, कॉनकेव लेंस जो होते हैं उस टाइप में आपकी सीट को यदि बनाया जा रहा है तो ठीक है, तो वो होलोइंग कहलाएगी। एक मिनट, जैसे आपने इस प्रकार का वो लेंस देखा होगा कॉनकेव, ठीक है, तो ये होलोइंग है, समझ गए, इस प्रकार से जो आपको दिख भी रही होगी इस डायग्राम में, ओके। उसके बाद है रेजिंग, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है कि आपकी जो जो मेटल है, शीट मेटल है, उसको एक स्फेरिकल हेड के ऊपर पीटा जाता है, है ना। कोई मान लो स्फेरिकल हेड है, इस पे शीट को आपने रखा, ठीक है, फिर इसको पीटोगे तो इस प्रकार का आकार ये शीट किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, ऐसे आकार में, इसे कहते हैं रेजिंग, ठीक है। और ये शेप होती है कॉन्वेक्स शेप, ओके। तो ये जो प्रोसेस है जो 20 गेज से ज़्यादा मोटी जो शीट मेटल होते हैं, शीट होती है उसके ऊपर किया जाता है, है ना। रेजिंग ऑपरेशन की बात कर रहे हैं। और दोनों के आपको होलोइंग के और रेजिंग के जो अलाउंस है वो भी दे रखी है। होलोइंग की दे रखी है एक बटे दो बेस स्क्वायर जो इसका बेस है प्लस हाइट की स्क्वायर। इसी प्रकार रेजिंग की आपको दे रखी है एक बटे दो base square plus height square, ये इनके अलाउंस है। इसके बाद है प्लेनिशिंग। इस प्रोसेस में क्या जाता है कि जो फाइनल फिनिश है होलो रेज सरफेस को, ठीक है, वो दी जाती है। जैसे आपने होलोइंग से और रेजिंग से जो सरफेस तैयार की है ना, होलोइंग से और रेजिंग से, उसको फाइनल फिनिश दी जाती है। जो भी स्मॉल बैंड है, छोटे बैंड है, उनको दूर किया जाता है, है ना। इसमें क्या किया जाता है कि जो हैमर है, जो आपकी शीट है, उसको एक प्लेनिशिंग हैमर से पीटा जाता है, बीट किया जाता है। प्लेनिशिंग हैमर क्या होता है, एक छोटा होता है तथा जिस पे हाई पॉलिश की हुई होती है ताकि वो शीट है आपकी ख़राब नहीं हो, और जो स्मॉल बैंड इनमें पड़ जाते हैं उनको दूर किया जाता है। होलोइंग या रेजिंग में जो भी होल, जो बैंड पड़ जाते हैं छोटे छोटे, उनको दूर किया जाता है। इसके बाद है एज स्टिफनिंग। जो भी सीट मेटल वर्क में क्या है, जो इनके किनारे हैं उनको मजबूती देने के लिए, है ना, एज स्टिफनिंग का मतलब जो किनारे उनको मजबूती दी जाती है, उसके लिए दो प्रोसेस काम में लिए जाते हैं, एक तो वायरिंग और दूसरा फॉल्स वायरिंग, ठीक है। तो सबसे पहले वायरिंग की बात करते हैं। इसमें क्या किया जाता है, जो भी एज है शीट मेटल का, जैसे मान लो ये आपने कोई भी सरफेस तैयार की है, या मान लो सीट मेटल है, ठीक है। अब इसके जो एंड सिरे पे क्या क्या है, वायर डाला गया है यहाँ पे, मान लो सीट मेटल इतनी इस टाइप की है, तो ये जो भी एज है यहाँ पे वायर डाला गया है और इसको फोल्ड कर दिया गया है, ठीक है। जो भी एज है उसको फोल्ड कर दिया गया वायर डाल के।
तो वायरिंग में क्या होता है, एज स्टिफनिंग में दो प्रोसेस है वायरिंग है। तो इसमें क्या किया जाता है, जो शीट मेटल की एज है वहाँ पे वायर इंसर्ट किया जाता है, जिससे कि जो एज है उनकी स्टिफनेस बढ़ती है, यानी मजबूती उनकी बढ़ती है एजेस की, किनारों की। तो नॉर्मली जो वायर यूज़ किए जाते हैं वो माइल्ड स्टील है, कॉपर है इत्यादि के यूज़ किए जाते हैं। और जो वायरिंग है उसके लिए अलाउंस दे रखी है 2.5 point five into diameter of wire, जो वायर काम में ले रहे हो, plus four into thickness of sheet. ये अलाउंस है वायरिंग के लिए। जो हम न्यूमेरिकल करेंगे शीट मेटल शॉप की जो एस्टिमेशन है उनमें ये फॉर्मूले काम में आएँगे। उसी प्रकार होती है फॉल्स वायरिंग। फॉल्स वायरिंग में क्या है, जैसे फॉल्स का मतलब ही क्या होता है, झूठा, है ना, यानी वायरिंग की गई है लेकिन वो वायरिंग है नहीं वहाँ पे एक्चुअल में। तो इसके लिए क्या करना होता है, पहले तो वायर डाल के तो आपने तैयार कर दिया, फिर अंत में क्या करोगे, वायर वहाँ से निकाल लोगे ताकि जो अपीयरेंस है वो कैसी लगेगी, वायर जैसी। जैसे मान लो सीट मेटल ये आपने वायर डाल के बनाया इसका एज, ठीक है, बना लिया। अब यहाँ से वायर निकाल लिया तो ये शेप कैसी दिखेगी, ऐसी दिखेगी जैसे कोई वायर डाला हुआ है, डाला हुआ है, है ना। तो इसे कहते हैं फॉल्स वायरिंग। ये जो इस प्रकार के जो एज एज स्टिफनेस है वो कमज़ोर होती है क्योंकि यहाँ पे वायर नहीं होता। वायरिंग वाले में क्या वायर होता है तो एज स्टिफनेस हो जाती है, है ना, मजबूती मिलती है, लेकिन इसमें ये वीक होता है, इसमें मजबूती नहीं मिलती है। इसके लिए भी अलाउंस दे रखी है two point five diameter of wire plus four into thickness of sheet, ठीक है। उसके बाद दे रखा है हेमिंग। तो ये प्रोसेस आपको ये डायग्राम भी इसके दे रखे हैं हेमिंग के, ये दे रखा है, ये दे रखा है। इसमें क्या होता है, इस प्रोसेस में जो सीट के एजेज हैं, किनारे हैं, उनको फोल्ड कर दिया जाता है, ठीक है। यदि इस प्रकार से फोल्ड किया जाता है सिंगल तो वो उसे कहते हैं सिंगल हेमिंग, और यदि दो बार फोल्ड कर दिया जाता है उसे कहते हैं डबल हेमिंग। तो पहले आप देख लो, ये सीट दी हुई थी, ठीक है, ये ये सीट दी हुई है, इसको यहाँ से मोड़ा गया है, दिख रहा है, इसको मोड़ दिया, फोल्ड कर दिया। तो अब आपको कैसे दिखेगी, अपन इसका साइड व्यू दिखेंगे, मुड़ी भी दिख रही है नहीं, देखो ऊपर, ऊपर वाले में, ये तो सिंगल हेमिंग हेमिंग होगी। अब इसको दो बार मोड़ दिया, जैसे इसमें दिख रहा है, एक बार फोल्ड किया यहाँ से, एक बार यहाँ से, यहाँ से, फिर यहाँ से, दो बार, यानी दो बार फोल्ड कर दिया, एक बार यहाँ से, एक बार से, जो ये आपको दिख रही है कैसी बन जाएगी दो बार फोल्ड करोगे तो ऐसी। तो इसे कहते हैं डबल हेमिंग। ओके, तो ये जो अलाउंस दी जाती है हेमिंग की, वो की जाती है चार से पाँच गुना दी जाती है सीट थिकनेस की। यदि आप दो बार फोल्ड करते हो तो जो एजेज है उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। और इसके लिए अलाउंस दी जाती है जो शीट थिकनेस है उसकी दस गुना, ठीक है। डबल हेमिंग में आपके जो एज है वो ज़्यादा मजबूत मिलता है।
अरे रोड़ा मत करो एक बार बाबू। रोड़ा करा ला के टीचर। अरे रुक जा यार, एक बार क्लास ले लूँ बस पाँच मिनट। चुप रहिए सामने। अब बात करते हैं फ्लेंजिंग की। इस प्रोसेस में क्या किया जाता है, जो शीट आपकी जो शीट है उसके एज को फोल्ड किया जाता है और नब्बे डिग्री पे फोल्ड किया जाता है, वो क्या कहलाएगी फ्लेंजिंग। जैसे डायग्राम दे रखा आपको, ये वाला ये दे रखा है ना, ये यहाँ पे से नब्बे डिग्री पे मोड़ी हुई है, ताकि ये क्या बन गया फ्लेंज, तो इसे कहते हैं फ्लेंजिंग। तो इस वीडियो लेक्चर में स्टूडेंट्स इतना ही। बाकी जो एस्टिमेशन है और जो इसमें जो जॉइंट है शीट मेटल में कौन से जॉइंट होते हैं वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे। Thank you students.